Welcome friends to supply chain Yukti. आपका कोई बिजनेस है, कोई शॉप है, फैक्ट्री है, ये नहीं है तो कहीं नौकरी करते होंगे, ये भी नहीं है तो चाहे फिर कोई चाय की टपरी होगी, समोसे का ठेला होगा, मोमोज का आउटलेट है, चाउमीन का काउंटर है, वड़ा पाव या इडली डोसा या फिर लिट्टी की छोटी सी टपरी है। भाई पेट भरने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ता है और कुछ करने के लिए कोई प्लान होना भी जरूरी है। पहेलियां छोड़ो, मुद्दे की बात यह है कि एक ऑर्गेनाइजेशन या बिजनेस में दो सबसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट हैं, सप्लाई चेन और दूसरा सेल्स। पहला जो प्रोडक्ट को रेडी करके कस्टमर तक पहुंचाता है और दूसरा जो कस्टमर से ऑर्डर लेकर आता है। कस्टमर से ऑर्डर लाना तो अपने आप में चैलेंज है ही, मगर जो डिमांड कस्टमर की प्रोडक्ट को लेकर है उस डिमांड को फुलफिल करना भी महाभारत से कम नहीं। Supply chain management is a pure science, a pure art, a well defined strategy. Customer वो सास है जो बहू के हर काम में गलतियां निकाल सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप ये सोच लो कि कस्टमर तो गलतियां निकालेगा ही, इसलिए मुझे अपना बेस्ट देने की जरूरत नहीं है। इसलिए जरूरी है कि आपका supply chain process well designed हो, वरना एक ही प्रोडक्ट की शेप हर बार कुछ अलग होगी, कभी प्राइस अलग होगा, कभी टाइमलाइन मैच नहीं होगी। पुरानी वीडियोस में भी हमने डिस्कस किया था कि अगर सप्लाई चेन के हर एक पार्ट पर फोकस हो तो रिजल्ट बड़े ही शानदार मिलेंगे। इन्वेंट्री इनमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। मैं बार-बार सप्लाई चेन बोल रहा हूं, हो सकता है आपको सप्लाई चेन का मतलब ही ना पता हो, तो सबसे पहले आप मेरी ये वाली वीडियो जरूर देख लेना। तो भाई सप्लाई चेन मैनेजमेंट के डिजाइन के चार मूल सिद्धांत हैं, या कहें तो चार main principle of design of supply chain management in an organisation. First is what are the requirements and its generation. Second is sourcing, third is pricing and the last one is post pricing activities. अब ये जो भी चारों प्रिंसिपल हैं ये आपस में इंटर रिलेटेड हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। हर एक फेज के लिए कोई पर्सन रिस्पॉन्सिबल होगा किसी ऑर्गेनाइजेशन में, मगर इन सब के लिए वेल कनेक्टेड रहना बहुत जरूरी है। कोई भी आइसोलेशन में काम नहीं कर सकता, कोई कोशिश भी करेगा तो पूरा प्रोसेस डायनो की तरह बिखर जाएगा। डायनो इफेक्ट पता है ना, एक गिरा तो सब गिरे। सबसे फर्स्ट प्रिंसिपल की बात करें जो कि था जनरेशन ऑफ रिक्वायरमेंट्स। ऐसा माना जाता है कि ये सबसे इंपॉर्टेंट फेज है पूरे प्रोसेस का। अक्सर ऑर्गेनाइजेशन में इसको बजट प्रिपरेशन भी बोला जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि 85% cost of materials, service and equipment related is designed in this phase.
यही वो फेस है जब ये डिसाइड हो जाता है कि ये बिजनेस करना भी है या नहीं करना है। हालांकि supply chain management directly contributor नहीं होता इस फेस में, since it is prepared by majority of finance people of the organizations. But ये भी ट्रू है कि इसके बाद तीनों फेसेस में Supply Chain Management का रोल ही सबसे बड़ा होने वाला है। इसके बाद फाइनेंस गाइस बैक सीट ले लेते हैं और गाड़ी Supply Chain Management Team के हाथों में चली जाती है। वो कहते हैं ना, गाड़ी तेरा भाई चलाएगा, मगर भाई यहाँ गाड़ी को पूरे ध्यान से चलाना होता है। सेकेंड पॉइंट इज सोर्सिंग। यहां से सप्लाई चेन टीम का काम शुरू हो जाता है। एक टीम जो खास तौर से स्पेशलाइज्ड होती है इसमें प्रोडक्ट का रॉ मटेरियल कहां से आएगा, कैसे आएगा, उसकी क्वालिटी कैसी होगी, प्राइस रेंज क्या होगी, और अगर वो फिनिश प्रोडक्ट है या किसी प्रोडक्ट का पार्ट है तो उसका डिजाइन कैसा होगा, कितने तरह के डिजाइन हो सकते हैं, कस्टमर की डिमांड को वो प्रोडक्ट या पार्ट फुलफिल करेगा। आपकी फैक्ट्री या वेयरहाउस की लोकेशन और कस्टमर की लोकेशन और सोर्सिंग लोकेशन या बोले तो वेंडर की लोकेशन की लॉजिस्टिक्स कॉस्ट क्या होगी, गवर्नमेंट कॉम्प्लायंसेस क्या बोलते हैं। ऐसा तो नहीं कि आप जिस प्रोडक्ट या पार्ट या रॉ मटेरियल में डील कर रहे हैं वो आपकी फैक्ट्री या वेयरहाउस की लोकेशन के लिए अलाउड ही ना हो, वहां वो प्रोडक्ट परमिसिबल ही नहीं है। फिजिबिलिटी क्या होगी। एक बहुत लंबी चेकलिस्ट हो सकती है जिसके सभी या अधिकतर खाने टिक होने चाहिए। थर्ड पॉइंट इज प्राइसिंग। जब सोर्सिंग टीम अपनी चेकलिस्ट को कंप्लीट कर लेती है तब बारी आती है प्रोक्योरमेंट टीम की। और ऐसा भी नहीं है कि इससे पहले प्रोक्योरमेंट टीम खाली बैठी हुई थी, वो भी सोर्सिंग टीम को अपने इनपुट दे रही थी और उनसे इनपुट ले रही होती है। इंफॉर्मेशन इज नेवर सफिशिएंट, इसलिए सोर्सिंग टीम को अकेले छोड़ देना भी सही नहीं होगा, उसको प्रॉपर सपोर्ट मिलती रहनी चाहिए। एक बार सोर्सिंग टीम ने लोकेशन फाइनल कर ली, प्राइस रेंज फाइनल कर ली, लॉजिस्टिक्स एक्सपेंडिचर का एस्टिमेट ले लिया, अब प्रोक्योरमेंट टीम का काम क्या है? Vendor comparison, negotiation, quality and quantity finalization, terms and condition discussion, purchase order creation, contract finalization, payment terms, delivery terms, service agreement, ये सब चेकलिस्ट पूरी करनी है प्रोक्योरमेंट टीम ने या बोले तो प्राइसिंग टीम ने। But again this is not the individual responsibility, all other departments are equally responsible to give extended support to the pricing team. Next point is post pricing activities. कभी ऐसा हुआ है आपके साथ कि आप किसी रेस्टोरेंट गए और एक टेक अवे ऑर्डर लिया टेक अवे ऑर्डर मतलब जिसमें आप वहां बैठकर नहीं खाते, पैक करवा के घर या ऑफिस ले जाकर खाना खाते हैं। तो जब आपका ऑर्डर पैक होकर आपके पास आता है तो अक्सर बैग को ओपन करके चेक करते हैं हम लोग कि क्वांटिटी ठीक है, ऑर्डर वही है जो हमने प्लेस किया था, बिल पर प्रोडक्ट टाइप और प्राइसिंग ठीक है या नहीं। कुछ ऐसा ही काम होता है उस टीम का जो पोस्ट प्राइसिंग इस प्रोसेस में डील करते हैं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है, बिलिंग ठीक है या नहीं, क्वांटिटी सही है, डिलीवरी टाइमलाइन मैच हो रही है या नहीं, और उसको ये सब करने में असिस्ट करती है प्राइसिंग टीम, क्योंकि इंफॉर्मेशन वहीं से फ्लो होकर उनके पास तक पहुंचती होगी। इसलिए भी उन दोनों का आपस में इंटरकनेक्टेड होना बहुत जरूरी है। भाई कुछ लोग बोल सकते हैं कि इसमें लॉजिस्टिक्स टीम्स का कहीं डिस्कशन नहीं हुआ। देखो, लॉजिस्टिक्स टीम्स तो वो कड़ी है जिसके बिना सप्लाई चेन का ऑपरेशन या स्ट्रेटेजी कभी कंप्लीट नहीं हो सकती। प्रोडक्शन भी एक फेज है जो इंपॉर्टेंट है। तो जब हम SCM की बात करते हैं तो उसका डिजाइन इतना सटीक होना चाहिए कि एरर का स्कोप मिनिमम या ना के बराबर हो। देखो, एरर होना कोई बड़ी बात नहीं है, मगर एरर को इंप्रूव करते रहना इंपॉर्टेंट है और एक ही तरह की एरर रिपीट नहीं होनी चाहिए, वरना वो हैबिट बन जाती है and bad habits can lead to a disaster. तो आज हमने जाना what is design of SCM and management of SCM, some tips about its management, how does it work, why it is important, and if not managed properly it can ruin your targets. Watch our more videos from the channel to get more knowledge about supply chain. Thanks for your time. मिलेंगे फिर एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।